नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। आप देख रहे हैं News18 मध्य प्रदेश छत्तीसगढ़। मैं हूं अपर्णा मौजम। वक्त हो गया है मध्य प्रदेश की महाडिबेट का। आज बात कांग्रेस के मंथन और Amarwara की टेंशन की। एक बार फिर हार पर मंथन के लिए पार्टी दफ्तर में बैठक हुई। बैठक हुई तो चिंतन किया गया, चर्चा कर नए सिरे से रणनीति बनाई गई। लेकिन हर बार कांग्रेस की रणनीति क्यों हो रही है फेल, ये बड़ा सवाल है। पहले विधानसभा चुनाव और हाल ही में लोकसभा चुनाव में बैक टू बैक, जी हां बैक टू बैक कांग्रेस को दो दफा करारी हार का सामना करना पड़ा है। कांग्रेस के नेताओं ने पार्टी दफ्तर में बैठक कर इसी हार पर मंथन किया, विस्तार से चर्चा हुई और नए सिरे से रणनीति बनाई गई। इधर Amarwara चुनाव भी कांग्रेस के लिए टेंशन बना हुआ है। वजह है पार्टी संगठन। दरअसल Amarwara में प्रचार के दौरान कांग्रेस की अलग-अलग तस्वीर सामने आई है। पहले जीतू पटवारी प्रदेश कांग्रेस के अध्यक्ष प्रचार करने पहुंचे तो कमलनाथ नहीं गए। जब कमलनाथ पहुंचे तो जीतू पटवारी नजर नहीं आए और जब दोनों दिखे तो चर्चा हुई, क्या सब सही हो गया है। लेकिन दिग्विजय सिंह अब तक नजर नहीं आ रहे। ऐसे में सवाल यही है कि क्या पार्टी संगठन एकजुट है? मंथन और चिंतन, क्या है एक्शन प्लान?
आज जीते हुए और हारे हुए विधायकों से एक फीडबैक लेना आवश्यक है कि उनके चुनाव में क्या अनुभव रहे विधानसभा के और लोकसभा के।
बैक टू बैक हार करारी, गुटबाजी अब भी भारी।
कौन लोग हैं जिन्होंने कांग्रेस की मदद की और कौन वो लोग हैं जो पद लेके बड़े-बड़े बैठे हैं, लेकिन जब कांग्रेस को मदद की आवश्यकता थी तो पीठ दिखा गए।
आप आज जो बैठक कर रहे हो और आप बूथ स्तर पर या किन्होंने षड्यंत्र किया, किन्होंने बेईमानी करी, किन्होंने कांग्रेस का साथ नहीं दिया, अलग-अलग बिंदु जो फॉर्मेट में उनको दिए गए हैं, ये सही है, ये सरकारी तंत्र का दुरुपयोग किया वो सही है, या ईवीएम मशीन सही है या ईवीएम मशीन गलत है, आपका कल क्या होता है और आपका आज क्या होता है।
हार पर मंथन, Amarwara की टेंशन। दो चुनाव में हार के बाद कार्यकर्ताओं का मनोबल डाउन है। पार्टी के नेता कभी एक साथ तो कभी अलग-अलग दिखाई देते हैं। Amarwara में उपचुनाव है, लेकिन दिग्विजय सिंह गायब हैं। कमलनाथ भी खाना पूर्ति के लिए कार्यकर्ताओं से मिले। आखिर कांग्रेस किस तरफ जा रही है? कांग्रेस के चिंतन में जो प्लान बन रहा है उस पर एक्शन कितना हो रहा है? आज इसी पर करेंगे मध्य प्रदेश की महाडिबेट में चर्चा।
मध्य प्रदेश में बिखरी हुई कांग्रेस को एकजुट होना पड़ेगा, तभी जनता से जुड़ाव बढ़ेगा और ये जुड़ाव चुनाव में वोट बैंक में तब्दील हो पाएगा। और इसी पर हम आज करेंगे चर्चा। लेकिन पहले देख लेते हैं महाडिबेट के सवाल क्या रहेंगे, जिसके इर्द गिर्द आज की महाडिबेट रहने जा रही है। पहला सवाल महाडिबेट का आज रहेगा कि मंथन पर मंथन आखिर कब तक चलेगा ये मंथन। अगला सवाल रहेगा कि जब कांग्रेस बिखरी हुई है, जब बिखराव नजर आ रहा है, मंथन के बाद क्या एकजुट हो पाएगी। तीसरा और आखिरी सवाल रहेगा कि दो दफा जो करारी हार मिली है, गुटबाजी क्यों हर बार भारी पड़ रही है जब एका दिखाए जाने की बात की जाती है। खास मेहमान हमारे साथ महाडिबेट में आज जुड़ चुके हैं। मेरे साथ गेस्ट पैनल में जुड़े हुए हैं बीजेपी के पूर्व विधायक हैं यशपाल सिंह सिसोदिया जी, पूर्व विधायक कांग्रेस के हैं रविंद्र तोमर जी, वरिष्ठ पत्रकार हैं सरमन नगेले जी और बतौर पॉलिटिकल एनालिस्ट हमें ज्वाइन कर रहे हैं डॉक्टर सत्यप्रकाश शर्मा जी। आप सभी का ही बहुत बहुत स्वागत है। रविंद्र तोमर जी, एक बार फिर मंथन किया है कांग्रेस संगठन ने, मंथन के बाद निकला क्या?
देखिए, ये पार्टी का काम है कि आगे संगठन को किस प्रकार से धार देनी है, कैसे आगे बढ़ना है। चुनाव तो हो गया लोकसभा का, विधानसभा का 2023 का हो गया। अब जो भी जनता ने फैसला लिया वो स्वीकार है और आगे हम पार्टी संगठन की मजबूती के लिए और आगामी जो जनता के बीच में जो मुद्दे हैं, सरकार जो जनता के हित में फैसले लेगी उनमें हमारा समर्थन रहेगा और जहां जनता के हित में समर्थ फैसला नहीं होगा उसमें हम जनता के बीच में जाकर के जनता को बताएंगे।
हम्म।
मामले बहुत सारे हैं, भ्रष्टाचार का मामला है, तमाम अभी महंगाई का, किसानों की आय को लेकर के।
नहीं, लेकिन वो मामले बहुत सारे हैं, उन पर आप आवाज उठाएंगे तोमर जी, लेकिन जो आपकी पार्टी के अंदर बहुत सारे मामले हैं, क्योंकि Amarwara सर पर है।
ये पार्टी में इस प्रकार का आवाज़ कैसे जा रही है?
रविंद्र जी,
मैडम की आवाज़ नहीं आ रही, आवाज़ आपकी कट गई थी जो है,
जी रविंद्र जी, मेरा सवाल आपसे ये है कि ठीक है बहुत मुद्दे हैं, सरकार को घेरिएगा, लेकिन आपकी पार्टी के अंदर जो मुद्दे हैं उन पर कैसे समाधान निकलेगा, क्योंकि Amarwara तो सर पर खड़ा है उपचुनाव Amarwara का।
आपकी आवाज़ नहीं। देखिए, पार्टी ऐसी कोई बात नहीं है कि पार्टी में कोई गुटबाजी है या पार्टी के नेता बिखरे हुए हैं। हमारे सारे नेता एकजुट हैं। अब मान बाई चांस कोई व्यक्ति बाहर है तो अभी चुनाव में तो अभी कुछ दिन पहले हो रहा था कि कमलनाथ जी है नहीं, अब कमलनाथ जी आ गए, तो ये कोई ऐसा विषय नहीं है कि वो पार्टी में बिखराव है तो इस वजह से हम Amarwara चुनाव को गंभीरता से नहीं ले रहे।
हम्म।
Amarwara चुनाव हम जीतेंगे और जनता ने कांग्रेस पार्टी को पाँच साल के लिए विधायक दिया था, कांग्रेस पार्टी का विधायक चुना था और दोबारा भी हमें भरोसा है कि जनता वहां की कांग्रेस पार्टी का विधायक चुनेगी। और रहा सवाल कांग्रेस पार्टी के नेताओं का, आदरणीय कमलनाथ जी, आदरणीय दिग्विजय सिंह जी, आदरणीय जीतू पटवारी जी, हमारे सीएलपी लीडर, वो सारे लोग एकजुट होकर के चुनाव के उसमें हैं और हम जीतेंगे।
ठीक है,
ऐसा कोई विषय नहीं है, मुझे लगता नहीं है, क्योंकि आज हम मंथन बैठक में थे तो ऐसा कोई बात नहीं उठ रही है कि किसी प्रकार से नेताओं में कोई बिखराव है, ऐसी कोई बात नहीं है।
सारे आदरणीय आपने गिनवा दिए, लेकिन आदरणीय उन आदरणीयों की एका नजर नहीं आ रही है। ठीक है तोमर जी, लौटूंगी आपके पास। यशपाल सिंह जी वो कह रहे हैं कि कांग्रेस पार्टी में बिखराव नहीं है, कोई बिखराव नहीं है, सारे आदरणीय एक हैं और Amarwara में लगे हुए हैं।
ये अपर्णा जी की आवाज कट रही है, आवाज।
आधार कांग्रेस का है Amarwara में, आपने उनके विधायक को लिया, ऐसे में आपको चिंता करनी चाहिए क्योंकि कांग्रेस का तो आधार मजबूत है।
नहीं अपर्णा जी, अपर्णा जी, जी देखिए, कांग्रेस हमेशा यही कहती है, ये कहावत ठीक उसी प्रकार से चरितार्थ होती है कि हाथी के दांत खाने के कुछ और होते हैं, दिखाने के कुछ और होते हैं। देखिए, सज्जन सिंह जी वर्मा का मैं बयान सुन रहा था, पढ़ रहा था और आज उन्होंने नई टीम की गठन की चिंता भोपाल में बैठ करके कर रहे हैं। अब यहाँ पर नई टीम की गठन की चिंता हो रही है, उधर Amarwara में कोई जाने के लिए तैयार नहीं है। दूसरा, हार के कारणों पर मैंने पूर्व विधायक कांग्रेस के श्री सुनील सराफ की से, ने जो वक्तव्य दिया है वो मैंने सुना है और उन्होंने हार का ठीकरा कांग्रेस के ही लोगों के ऊपर फोड़ा और फूल छाप कांग्रेसी तक कह दिया है। देखिए, एक तरफ कांग्रेस पीसीसी में जिला प्रदेश कांग्रेस के कार्यालय पर यहाँ पर नई टीम के गठन का मंथन कर रही है। पुराने लोकसभा के चुनाव में और विधानसभा के चुनाव में हार और जीत का यहाँ पर मंथन हो रहा है और उधर Amarwara सूना पड़ा हुआ है, सन्नाटा है। भारतीय जनता पार्टी का संगठन निश्चित रूप से पूरे Amarwara के उपचुनाव को ठीक उसी प्रकार से ले रही जैसे हम लोग सारे चुनावों में अपनी भागीदारी सुनिश्चित करते हैं। आदरणीय प्रदेश अध्यक्ष वी डी शर्मा जी ले लीजिए, शिव प्रकाश जी हमारे सह संगठन मंत्री जी हैं राष्ट्रीय, उनको ले लीजिए, हमारे क्षेत्रीय संगठन महामंत्री हैं अजय जामवाल जी, ये मैं सारे नाम, हितानंद जी शर्मा है, ये कई बार वहाँ पर मुख्यमंत्री स्वयं हमारे डॉक्टर मोहन यादव जी, ये सब जाकर के वहाँ पर बूथ को मजबूत करने की बात कर रहे हैं।
हाँ, तो यशपाल जी, तो पूरा का पूरा
जी
यशपाल जी समझ गए, पूरा का पूरा अमला ही आपने झोंका हुआ है Amarwara में उपचुनाव में भी, आप ये कहना चाह रहे हैं सरमन जी। लेकिन मैं वापस कांग्रेस की बात पर आती हूं। यहां पर प्रदेश कांग्रेस के दफ्तर में तो एका दिखाने की बात कही जा रही है, लेकिन जमीन पर जो एका दिखनी चाहिए वो गायब है। और दूसरी बात, सज्जन सिंह का बयान भी सामने आया कि जो लोग पद लेकर बड़ी बड़ी कुर्सी लेकर बैठे हुए हैं ना, उन पर अब कार्रवाई करने का वक्त आ गया, क्योंकि वो जमीन पर तो गायब है, गोल है।
देखिए अपर्णा जी, सज्जन सिंह वर्मा की जहां तक बयान देने की बात है तो सज्जन सिंह वर्मा चाहे सदन के अंदर या सदन के बाहर, अभी या उसके पहले, वो इसी तरह की टिप्पणी करने के लिए जाने जाते हैं और उनकी टिप्पणी को, उनकी बातों को केंद्रीय हाईकमान कांग्रेस का बहुत गंभीरता से नहीं लेता। यदि गंभीरता से लेता होता तो आज कांग्रेस की स्थिति ये नहीं बनती जो विधानसभा चुनाव में और लोकसभा चुनाव में बनी है।
जहां तक जो कांग्रेस के नेताओं में एकजुटता का जो अभाव है, ये बात बिल्कुल सही है कि जब से कांग्रेस का गठन हुआ तब से अभी तक कांग्रेस में हमेशा से एकजुटता का अभाव रहा है, अनुशासनहीनता चरम पर रहती है, कूट कूट कर भरी रहती है, लेकिन यही उनकी शक्ति भी है, क्योंकि कांग्रेस का गठन जब हुआ है वो कबीलाई संस्कृति के माध्यम से हुआ है।
हम्म।
जो छत्रप थे, जो राजे रजवाड़े थे, जो ब, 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 वो थे, ब, नवाब लोग थे, उन्हीं के माध्यम से कांग्रेस, यानी कि जो अम्ब्रेला का जो लीडर था उसके साथ में उन्होंने कांग्रेस का गठन किया था। अब देखिए कांग्रेस की स्थिति इस समय मध्य प्रदेश में क्या पूरे देश में बहुत विकट स्थिति में थी, लेकिन अभी चूंकि लोकसभा चुनाव में कांग्रेस को थोड़ा सा एक एज मिल गया है, लेकिन मध्य प्रदेश में बहुत बुरी स्थिति में छिन्न भिन्न कांग्रेस हो गई है। बिल्कुल लोकसभा चुनाव के दौरान दल छोड़कर लोग ऐसे जा रहे थे कि किसी पर भरोसा नहीं कर सकते थे कि पार्टी अध्यक्ष तक चुनाव छोड़ सकता है।
हाँ। और कांग्रेस उन्हें कूड़ा कचरा बता रही थी।
कमलनाथ की भी चर्चा चली थी,
हम्म, कांग्रेस।
कमलनाथ जी के बारे में चर्चा चली थी, सुरेश पचौरी छोड़ गए, तमाम सारे लोग। तो कांग्रेस के लिए बहुत चिंतन का, बहुत मंथन का समय है और मंथन एक कांग्रेस की सतत प्रक्रिया, क्या सारे राजनीतिक दलों की सतत प्रक्रिया रहती है, करना चाहिए। लेकिन कांग्रेस को अपनी विचारधारा के साथ जमीन पर कार्यकर्ताओं के साथ, मतदाताओं के साथ जोड़ना होगा, विचारधारा की बात करना होगी। पन्ना प्रमुख, ब्लॉक प्रमुख, एक एक बूथ का कार्यकर्ता, एजेंट, अपना उनका मतदाता पर्ची बांटने वाला, ये पूरी की पूरी टीम बनाना होगी, तभी कांग्रेस का संभव है आ, मतलब आ, आगे बढ़ना, अन्यथा कांग्रेस इससे नीचे और जाने की स्थिति में पहुंच जाएगी।
अरे बाबा, उनतीस जीरो पहले ही है सरमन नगेले जी, और कितना नीचे जाएगी?
नहीं नहीं, विधानसभा के संदर्भ में कहा मैंने, विधान विधानसभा चुनाव के संदर्भ में।
अच्छा ठीक है, तो चिंतित होने की आवश्यकता है तोमर जी, देख लीजिए। लेकिन डॉक्टर शर्मा, मैं आपके पास आ रही हूँ। एका की बात हो गई, ये कह रहे थे कांग्रेसी की छोटी टीम बनाई जाएगी अब, और साथ ही जो जीतू पटवारी हैं वो जिस तरह से जिला स्तर पर, ब्लॉक स्तर पर पहुंचेंगे। लेकिन बातें ही बातें हो रही है लंबे समय से, हम भी देख रहे हैं बीते छह सात महीने से कि सिर्फ बातें ही हो रही हैं, और यहां तो लग रहा है कि कांग्रेसी इंतजार में बैठे हैं कि एक और हार हो जाए और जीतू पटवारी को बाय बाय कह दिया जाए।
जी, बहुत अच्छा प्रश्न पूछा आपने। देखिए, कोई भी पॉलिटिकल पार्टी हो, उसमें समीक्षा, चिंतन, ये एक बड़ा स्टेप होता है अपने संगठन को मजबूत करने, साथ ही पिछले समय में जो भी घटनाक्रम उसके साथ हुए हैं, चाहे वो हार हो या जीत हो, उसके बाद अपने कार्यकर्ता को मोबिलाइज करने के स्टेप इन्हीं के माध्यम से लिए जाते हैं। कांग्रेस ने आज ये जो स्टेप लिया है वो संगठनात्मक दृष्टि से तो सही है, लेकिन सवाल ये बहुत बड़ा है कि जो चीजें क्षण के समीक्षा में आती हैं, क्या वो इंप्लीमेंट कर पाती है कांग्रेस?
हम्म।
यही एक सबसे बड़ा कारण है कि फैक्शनिज्म, जिसके लिए मध्य प्रदेश कांग्रेस, मैं स्पेशली कह रहा हूं, यहां पर जानी जाने लगी है देश के अंदर, क्योंकि जब कांग्रेस का परफॉर्मेंस अपने एडजॉइनिंग स्टेट राजस्थान में कितना बेहतर, बेहतर ही कहूंगा कि कांग्रेस जिस दौर से गुजर रही है उसमें अगर लोकसभा इलेक्शन में उसने इतना अच्छा परफॉर्म किया है।
बिल्कुल बिल्कुल,
मध्य प्रदेश का मॉडल बायपोलर है, जहां आइडियोलॉजिकल वोट कांग्रेस का है, वो आइडियोलॉजिकल वोटर्स चला कहां गया, लोकसभा में क्यों चला जाता है? जब आप जानते हैं कुछ सीट्स पर यह माना जा रहा था कि कांग्रेस स्ट्रांग है, उन सीट्स पर क्या कारण रहे जिसके कारण ये जरा से वोट को नहीं ले पाए?
हाँ,
इसका सीधा सबसे बड़ा कारण है कि अपने लीडर्स को, अपने वर्कर्स को ये बांध नहीं पाए, जिसके कारण वो लगातार भारतीय जनता पार्टी में चले जाते रहे। हालांकि भारतीय जनता पार्टी का दावा है कि अराउंड 8 लाख कांग्रेसमैन बीजेपी ज्वाइन किया है, तो इससे इसका इंपैक्ट तो बुरा चुनाव पर पड़ना ही है। देखिए, ये मोरली कहीं ना कहीं पार्टी को वीक करता है, साथ ही जनता में जो मैसेज जाता है वो कहीं ना कहीं पार्टी के अगेंस्ट चला जाता है।
हम्म।
इस चुनाव में आपने देखा कि वो अपने आइडियोलॉजिकल वोट को भी नहीं ले पाई। देखिए, कांग्रेस में एक चीज ठीक है, जब दिखाने की चीजें होती है वो भारतीय जनता पार्टी से सीखना चाहिए। कभी भी कोई भी चीज होती है आपको अंदर की बात बाहर नहीं आएगी, भले हम लोग कुछ भी एनालिसिस करते रहे, लेकिन सामने फ्रंट में यानी पब्लिक डोमेन में
और बड़ी बात तो ये है ना डॉक्टर शर्मा की जहां बीजेपी के अंदर हमने देखा है कि अगर फोन भी गया हो ना कि आपको ये पद मिलने जा रहा है, लेकिन तब भी वो ऑन कैमरा आकर कुछ नहीं बोलते, क्योंकि उन्हें डर रहता है या कहे कि वो जो अनुशासन की सीमा में बंधे हुए होते हैं इसलिए कुछ भी बयानबाजी नहीं करते। लेकिन यहाँ खासकर एमपी कांग्रेस में तो एक अनार सौ बीमार वाली बात है कि हर जो आ रहा है वो कुछ ना कुछ बाइट देकर सुर्खियों में बस बनना चाहता है।
बहुत बहुत क्या बेहतरीन, फिर दोबारा आपने बहुत अच्छा, कांग्रेस के लिए बहुत ही बड़ी चीज है। देखिए, भारतीय जनता पार्टी से कुछ चीजें, संगठनात्मक मजबूती, पोल मतलब पोलिंग बूथ तक, दूसरा डिसिप्लिन, अगर दो कांग्रेस सीख ले तो मुझे लगता है कि कांग्रेस वाकई मध्य प्रदेश में बायपोलर की तरफ चली जाएगी। नहीं तो ये लगता है कि मध्य प्रदेश में सिर्फ एक पोल भारतीय जनता पार्टी, जैसे कि जो दो प्रीवियस इलेक्शंस में आपने देखा। लेकिन Amarwara की अगर बात की जाए तो यहां थोड़ा सा भारतीय जनता पार्टी के लिए उसी कम्युनिटी से एक ऐसा व्यक्ति जो कहीं ना कहीं वहां आध्यात्मिक पकड़ क्षेत्र में आदिवासियों के बीच में रखता है, ये साख जीतू पटवारी की नहीं, कमलनाथ की साख का सवाल है। लेकिन जिस प्रकार से डॉक्टर मोहन यादव ने वहां लगातार कैंपेन की, मोर्चा संभाला, उससे लगता है कि
मोर्चा संभाला हुआ है, यही तो बात है ना। भले ही वो कांग्रेस का विधायक बीजेपी में आया हो, लेकिन उसके नामांकन के लिए भी पूरा का पूरा जो दिग्गज हैं बीजेपी के वो उतरे हुए थे वहां पर। और हमने देखा धीरन शाह नानावती का मास्टर स्ट्रोक कांग्रेस कह रही है, लेकिन उनके नॉमिनेशन में क्या हुआ था वो भी हमने देखा था। रविंद्र तोमर जी, एका की बात है, कमलनाथ की सहमति के बिना अमरनाथ Amarwara में कुछ नहीं होगा ये कहा गया।
जी।
ठीक है, आपने चुनकर हीरा कह लीजिए कि हीरा ढूंढ कर निकाला, लेकिन हीरा सुनहरा तो तब होगा ना जब साथ में होंगे सब मिलकर।
आवाज़ कैसे कट जाती है?
रविंद्र जी तक, रविंद्र जी आपको मेरी आवाज नहीं आ रही है क्या?
आपकी आवाज़ कट जाती है अपर्णा जी,
अच्छा ठीक है, आप सुन पा रहे हैं आप मुझे?
आपकी आवाज़ नहीं आ रही अपर्णा जी।
ठीक है, मैं कहती हूँ दुरुस्त करवाते हैं आपकी आवाज। लेकिन यशपाल सिंह जी, मास्टर स्ट्रोक की खेला है यहाँ पर कांग्रेस पार्टी ने, जो अपना प्रत्याशी उतारा है। आस्था की जड़ें Amarwara में काफी गहरी हैं, काट पाएंगे कमलेश शाह से?
नहीं, देखिए, भारतीय जनता पार्टी अपने उम्मीदवार के प्रति संगठनात्मक दृष्टिकोण से और जनता के बीच में जिस सिद्धता के साथ, जिस मुस्तैदी के साथ, जिस परिश्रम के साथ काम करती है, हम पिछले जो उपचुनाव हुए थे उसमें भी हमने बहुत बेहतर तरीके से संचालन किया था और मध्य प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी को सफलता प्राप्त हुई थी। और अपर्णा जी, इस चुनाव में भी परिणाम जब भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में आएंगे तो कांग्रेस यही कहेगी ईवीएम पर दोषारोपण किया जाएगा अपर्णा जी, और यह भी कहा जाएगा कि शासकीय मशीनरी का दुरुपयोग किया गया। अब भारतीय जनता पार्टी के पास जिस प्रकार से संगठनात्मक दृष्टिकोण से जो हमारे मार्गदर्शक हैं उन जैसा नेतृत्व कांग्रेस के पास नहीं है। हमको अजय जामवाल जी जैसे व्यक्ति का मार्गदर्शन प्राप्त होता है, शिव प्रकाश जी जैसे व्यक्ति वहां लगे हुए हैं, आदरणीय हितानंद जी लगे हुए हैं, वीडी शर्मा जी लगे हुए हैं, आदरणीय डॉक्टर मोहन यादव मुख्यमंत्री जी लगे हुए हैं। शक्ति केंद्रों पर हमारी बैठक चल रही है। और कमलनाथ जी के जो साथी सहयोगी थे अर्पणा जी, वो तब से जब से छोड़ करके आए हैं, इस उपचुनाव में भी दीपक सक्सेना जैसे लोग, अनेक लोग जो भारतीय जनता पार्टी में आए हैं वो भारतीय जनता पार्टी के परिवार के साथ अपनी अपनी साझेदारी कर रहे हैं और इसी कारण से हमारी जीत सुनिश्चितता की ओर दिखाई दे रही। डबल इंजन की सरकार, अपना जी जनता भी जानती है कि उपचुनाव में किस व्यक्ति को जिताना चाहिए, जिनकी सरकार है केंद्र में, जिसकी राज्य में सरकार है, वे काम देख रहे हैं। लाडली बहना योजना हमारी हमारी हमारे पास है। सारी योजनाओं को लेकर के आप देखेंगे तो भारतीय जनता पार्टी के डबल इंजन की सरकार पर जनता भी विश्वास और भरोसा करेगी।
सरमन नगेले जी, जनता समझदार है, वो जानती है कि किसके पाले में रहने से फायदा होगा, एक ये पॉइंट। और उधर जो सहानुभूति कार्ड की बात की जा रही है कमलनाथ को लेकर कि छिंदवाड़ा हार गए कमलनाथ और Amarwara की जनता, क्या उसको लेकर यहां पर वो फैक्टर भुना सक भुना पाएगी कांग्रेस?
देखिए अपर्णा जी, जहाँ तक जो आपने कहा है कि वो Amarwara का, तो देखिए कमलनाथ जी की प्रतिष्ठा का प्रश्न तो था ही, कांग्रेस का भी था, आ, लेकिन माननीय डॉक्टर मोहन यादव जी ने जिस तरह से अपना प्रतिष्ठा का प्रश्न बना लिया Amarwara विधानसभा क्षेत्र का उपचुनाव, वो सिर्फ इसलिए कि पार्टी को पूरे मध्य प्रदेश को पूरे देश में मैसेज जाए कि मध्य प्रदेश में एक छत्र राज हमारा चल रहा है और हम जनता का अच्छा भला करने का काम कर रहे हैं, वेलफेयर की हम स्कीम चला रहे हैं और जनता हमको मतदान भी कर रहे हैं। अभी हमने उनतीस लोकसभा चुनाव जीते हैं, इसके पहले विधानसभा में प्रचंड बहुमत आया, अब हम उपचुनाव भी जीत गए। हालांकि मेरा ये व्यक्तिगत मानना है एक पत्रकार के नाते कि उपचुनाव जब भी होते हैं जिस राज्य में या केंद्र में, और जो सत्ताधारी दल रहता है आमतौर पर निर्णय उसी के पक्ष में जाता है, यानी कि लोकसभा या विधानसभा का उपचुनाव सत्ताधारी दल का उम्मीदवार ही जीतता है। लेकिन इस बार जो कैंडिडेट उतारा है, देखिए आदिवासियों के बीच में बड़ा जो जो धर्म की चीजें हैं उस पर उनकी बहुत आस्था होती है।
हम्म
हालांकि वहां पे जीजीपी भी सक्रिय है, गोंडवाना गणतंत्र पार्टी, हालांकि उनके जो पर, परिवार से लोग थे वो बीजेपी में शामिल हो गए, तो वो भी कुछ वोट काटेगी, लेकिन वो वोट कांग्रेस की काटेगी, बीजेपी के नहीं काट पाएगी वो वोट। तो अब ये स्थिति जो बन रही है उससे कह सकते हैं कि कांग्रेस का थोड़ा सा वहां पर कैंडिडेट के कारण थोड़ा सा एक धार्मिक प्रवृत्ति के कारण थोड़ा सा अच्छा स्थिति में है, लेकिन अब अंतिम निर्णय तो मध्य प्रदेश वहां के मतदाता को लेना।
मतलब प्रत्याशी के ही भरोसे कांग्रेस है, कांग्रेसियों के भरोसे कांग्रेस नहीं है।
जी क्या क्या बोला अपर्णा जी?
नगेले जी, मैंने कहा कि मतलब प्रत्याशी के भरोसे ही वहां पर कांग्रेस है, कांग्रेसियों के भरोसे कांग्रेस नहीं है।
हम्म हम्म।
रविंद्र तोमर जी, आवाज आ रही है अब आपको मेरी?
अरे बहुत बहुत सही कहा आपने।
तोमर जी,
जी।
तो क्या कीजिएगा सर?
जी, आवाज आ रही है अपर्णा जी?
हाँ बिल्कुल आ रही है। जीजीपी भी आपके ही वोट काटेगी, वहां पर सीएम उतरे हुए मोर्चा संभाला हुआ है, यहाँ कमलनाथ आए तो औपचारिकता निभाई, दिग्विजय सिंह आए नहीं, जीतू पटवारी अकेले कितना भार ढोइएगा?
हाँ नहीं, देखिए, Amarwara चुनाव की बात मैंने आपको बताई कि Amarwara का चुनाव कांग्रेस, ये बिल्कुल सही नहीं है कि कांग्रेस एकजुट नहीं है। पूरी एकजुटता से, पूरे मनोयोग से कांग्रेस वहाँ चुनाव लड़ रही है और हमारे सभी नेता इस पक्ष में हैं कि हम वो उपचुनाव जीतेंगे। और इसलिए नहीं, हम कार्यकर्ता की दम पे, आदरणीय कमलनाथ जी ने छिंदवाड़ा में कार्यकर्ता को बूथ लेवल तक पहले से पहले से संगठन हमारा सबसे ज़्यादा वहाँ मजबूत है, स्ट्रांग है। रहा सवाल लोकसभा का चुनाव, वो एक चीज़ होती है कि चुनाव जीत और हार होती है, कई बार समीकरण होते हैं, लेकिन इस बार ये Amarwara का जो उपचुनाव है ये इसलिए भी हम जीतेंगे कि कार्यकर्ता रूप में हम कहीं कमजोर नहीं है। पोलिंग बूथ पे, सेक्टर पे, मंडलम में आ, हम सभी जगह मजबूत हैं और नेता भी एकजुट हैं। दूसरी महत्वपूर्ण बात यह है कि जनता ने पाँच साल के लिए कांग्रेस का विधायक चुना था Amarwara में, ये जनता के जहन में है और प्रत्याशी के प्रति भी आस्था है वहां के लोगों की। तो सारी चीजें मिलाकर के हमारी मेहनत, हमारे कार्यकर्ता की मेहनत, हमारे पार्टी के नेताओं की मेहनत, जो Amarwara का चुनाव जीतेंगे।
हम्म यशपाल जी वो तो कॉन्फिडेंट है।
नहीं नहीं, ये पूछिए कि कमलनाथ जी इस उपचुनाव में नामांकन दाखिले के समय कहाँ थे, कैंपेनिंग में अब तक नकुलनाथ जी कहाँ है, कमलनाथ जी जिस प्रकार से इक्का दुक्का दिन को टारगेट करते हुए आ रहे हैं जा रहे हैं, मुझे तो लग रहा है कि ये ये उम्मीदवार जो आए हैं कमलनाथ जी के पसंद के नहीं है, ये जीतू पटवारी जी के पसंद के हैं, तभी तो अलग थलग पड़े हुए हैं अर्पणा जी।
देखिए, अपने अपने प्रयास
कांग्रेस का पूरा संगठन तोमर जी कहने के लिए जरूर कह रहे हैं, लेकिन आज प्रदेश कांग्रेस के प्रदेश कार्यालय भोपाल पर मीटिंगें हो रही है, हार और जीत की समीक्षा हो रही है और वहां पर
जी तोमर जी ठीक है, जवाब ले लेते हैं, जवाब ले लेते हैं।
प्लांटेशन
वहां पर आग लगी पड़ी है। ऊपर Amarwara के चुनाव में बाई इलेक्शन में वहां जाकर के
फ़ोटो हो ना तो मुझे हाँ
नहीं, ये ये
काम करना चाहिए या
साल बाद
ये बिल्कुल सही नहीं है।
मंथन कर रहे हैं।
कांग्रेस का कैंडिडेट, ये तो कहने की बात है,
नहीं जिम्मी साहब ठीक है।
ठीक है, बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का आ, अपनी विचारों को और अपनी बातों को रखने के लिए मध्य प्रदेश की महा डिबेट में।
ये तो।
लेकिन बात जो बड़ा सवाल तो यहीं पर बना हुआ है ना कि एका की बात जो मीटिंग के अंदर कही जा रही है, दिखाने की कोशिश की जा रही है, वो एका जमीन पर अगर नजर आ पाती तो फिर हम सवालों को लेकर चर्चा नहीं कर रहे होते। धन्यवाद आपका मध्य प्रदेश की महा डिबेट में शामिल होने के लिए। और मध्य प्रदेश की महा डिबेट में फिलहाल इतना ही, लेकिन खबरें लगातार जारी हैं, जुड़े रहिए।